अर्वल्लीना भिलोडानो युवक कुल्दी पटेल यूक्रेन बॉर्डर पर फसायो छे तैनी साथे एकजार बसो भारतियो पन यूक्रेन मफसाया होवनी वाद सामे आवी छे युवक न पिताय सरकार पासरे मददनी पोकार करी छे अब भारतियोंने जड़पती परत लावा मांग करी छे सतत छिल्ला त्रण चार दिवस्ती रश्या और यूक्रेन वचे चाली रहला यूद्ध मा मोटी संख्यामा भारतियो विद्यार थे उउक्रेन मफसाया छे तेरे पाट्रण अने मैसाना जलाना वालियो पाट्रण खाते भीगा थाया हता अनि बालकोंने परत लावा शूक करी शकाई तेमाटे विचार विमर्ष करिया युक्रेनी बॉर्डरों चारे तरफ थी सेल थाई गई छे जेते विद्यार्थियो भारत आवा रजडपाट करी रहा छे सरकार अतिया सुधी त्रोण विमान मार्फते केटलाक भारतिया विद्यार्थियो ने भारत परत लावी चुकी चियाने हजू पन अनिया फस्तायला विद्यार्थियो ने पाच्छा लावामा आविर्या छे कि रिसेंट एवा मारा बालक ने फॉन करें वाद करी एटले त्या एमना ग्रूप माधी यस पार्थ अनसीवं त्रहन शुक्रावा बॉर्डर क्रोस करीं दक्का मुकी मां अंदर जत्ता तो रहा था पन अंदर गया पसी यह लोकोन विजा इमिग्रेशन करवा मान अथी आ कि रोशे बॉर्डर ने अंदर पन ए लोको एटलू टॉचर करेशे लोकोने बार काले शे अन्ने त्या विजा पन नती आलता आगर जवाब पन नती देता अन्ने आ टॉचर मा जो कोई पन छोग्राने कैक था लाकडी लाकडियो पन मारे चे टियर गयास पन छोडेशे तो कौन जवाबदार आनू त्रोण दिवस्ति त्या बोडर उपर रोमानिया बोडर उपर भसाये ली छे अन्ने ए लोको लगपग 35 किलोमीटर चाले ने त्या गया चे नथी खावा पीवानी व्यवस्ताने ठंडी मा एटला ठूटवाई गया चे इमनी बोलवानी आलत नती अमारी दोड़े यह बोलवानी तो दूर्वाद के कि ममी अवे हमारी उभीडे अवानी ताकाद नती बस अमारी सरकार ने अपिल भारत सरकार ने के यह लोगो अमारी जोकरہ वो छे लिवा शोकरियों छे बदाने बोडर पार करावे और शेट साइब इंडिया लावे बस जड़पी में जड़पी जड़पी बाद फिर इस हमें एक फोर्प कर जा लए सके इद्टलि खर खर मेंट ने जल्ट फिर नेमने मंत्री परिए युक्रेन में फसाला भार्तियों ने स्वदेश लावा कवायत हाद दर्वमा आवी छे द्वारकानी विद्यार्थीनी नी पन पोलेंड जवा रवाना थाई गई छे भाणवड ना तबीब नी पुत्री केलशी डढ़ानिया ते पोलेंड जवा माटे रवाना थाई गई छे विद्यार्थीनी केलशी वीडियो थी तेनी व्याथा पन व्यक्त करी छे सकत महनत अने सम्मर पण थी जीवन मां कई पण शक्ये छे न्यूजएटी नी पहल बाजूस यंग जीनियस मां अमेवा घणाबधा बालकों नी मल्या जमने तेमनी उमर मां अशक्य होय तेवा कार्य करवा मांटी निर्धार बतावे छे आनद नरसिम हने प्रथम एपिसोड मदर्शावा मावला अधिराज चौधरी साथे वाद करी चालो जो ये आपिसोड बाजूस यंग जीनियस सीजन टू के सफर में हम मिले एक बहुत ही होनहार सितार वादक से जोकी जैपूर सैन्य घराना के चिराग हैं आईए उनसे पूछते हैं कि उन्हें बाजूस यंग जीनियस में आकर कैसा लगा अधिराज चौधरी नमस्ते अधिराज कैसे हैं आप जी मैं बहुत अच्छा हूँ जी आप कैसे हैं मैं बहुत अच्छा हूँ अधिराज मुझे एक बात बताईए आप से बात करकर मुझे हमेशा अच्छा लगता है आपको बाइजू जीनियस सीजन टू के सेट पर आकर कैसा लगा बाइजू जीनियस स्टू के सूडियो में आकर मुझे बहुत प्राउड फिल हो रहा था कि म कि मैं क्योंकि मैं पहली बार किसी शो में आया हूँ तो मैं बहुत नर्वस भी था स्टार्टिंग में और मुझे बहुत कई नहीं प्राउड भी फिल हो रहा था अच्छा एक सबसे मेमरेबल लमहा आप मुझे बताईए जब आप बाइजू जीनियस सीजन टू में आये त तब वह वाला मुमेंट सबसे मेमोरेबल था मेरे लिए वाह वाह थैंक यू वेरी मुच अधिराज all the very very best thank you thank you so much जी थैंक यू